Hello friends, welcome to my YouTube channel AR Resolution. आज की वीडियो में हम एलएफटी टेस्ट के बारे में बहुत सी जानकारियाँ जानेंगे। एलएफटी टेस्ट जो होता है वो लिवर के लिए कराया जाता है, ये तो सबको ही पता होगा। तो एलएफटी टेस्ट जो होता है वह लीवर के लिए कराया जाता है। इसके कौन-कौन से पैरामीटर्स होते हैं और किस पैरामीटर के कम या ज़्यादा होने पर कौन सी डिजीज़ होती है, वो सब हम इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे। तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं लीवर क्या होता है। तो लीवर जो है हमारी बॉडी का सबसे लार्जेस्ट ऑर्गन होता है और यह वेस्टाइल ऑर्गन होता है। वेस्टाइल का मतलब होता है जो सबसे ज़्यादा फंक्शंस करता है। इसमें जो है टू लॉब्स होते हैं, राइट लॉब और लेफ्ट लॉब्स, और इन दोनों लॉब्स का जो वेट होता है वो अराउंड 1400 से 1600 ग्राम अडल्ट्स में पाया जाता है। और लीवर के सिंथेसिस मेजर बायोलॉजिकल कंपाउंड जो होते हैं वो होते हैं प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स एंड लिपिड्स। और ये काफ़ी सारे एंजाइम्स होते हैं इसमें और फैट्स वगैरह जो है इसमें पाया जाता है। ये लीवर का डायग्राम है, आप इससे समझ सकते हैं। एक सेकेंड, ये आपकी जी जो ब्राउन ब्राउन सी, ये जितना भी ब्राउन ब्राउन हिस्सा होता है ये हमारा लीवर होता है। और ये जो हमारी ग्रीन वेन्स होती हैं, ये ग्रीन जो दिख रही है ये हमारी हेपेटाइटिक डक्ट होती हैं। और जो पर्पल है वो हमारी हेपेटाइटिक पोर्टल वेन होती है। और कॉमन हेपेटाइटिक बाइल डक्ट जो होती है वो हमारी ये जो ग्रीन जो प्रॉपर दिख रहा है ये होती है, जो कि हमारा गॉल ब्लैडर है। ये गॉल ब्लैडर से गॉल ब्लैडर को भी ये जो लाइंस जा रही हैं, ये ये हमारा गॉल ब्लैडर है, ये सिस्टिक डक्ट है हमारी जो गॉल ब्लैडर की तरफ जा रही होती है। और यह डुओडेनम है, ये लिवर का पार्ट नहीं होता है, ये नॉर्मली मैं बता रही हूँ। यही हमारे यहाँ पे लिवर का जो ये हमारे डुओडेनम के अंदर जो होती हैं ये हमारी कॉमन बाइल डक्ट होती हैं, सॉरी पैनक्रियास के जो अंदर होती है। और ये हमारा डुओडेनम है और ये हमारा स्प्लीन है, ये हमारी हेपेटाइटिक आर्टरी है, ये हमारा स्टोमक है और ये पैनक्रियास है और ये हमारी लेफ्ट हेपेटाइटिक डक्ट है। जो राइट साइड जो है वो हमारी राइट हेपेटाइटिक डक्ट है ग्रीन वाली, जो लेफ्ट साइड है लेफ्ट लॉब में जो है वो हमारी लेफ्ट हेपेटाइटिक डक्ट है। अब इसमें हम जो है देखेंगे तो हमारी जो है ये हमारे लीवर का है पार्ट, ये लीवर की है, ये लीवर का पार्ट है, ये लीवर का पार्ट है, ये लीवर का पार्ट है। एक दो तीन चार पाँच, ये जो पांच चीज़ें बताई है ये हमारी लीवर से रिलेटेड है।
इसके बाद हम जानते हैं Liver Function Test, जो हम इस वीडियो में मेन जानना, जानने वाले हैं। Liver Function Test के जो टोटल पैरामीटर्स होते हैं वो होते हैं total bilirubin, total protein, A L T, A L T जिसे एस जी पी टी भी कहा जाता है, A S T, S G O T जिसे कहा जाता है, alkaline phosphatase, albumin globin and albumin globin ratio. अब हम जानते हैं टोटल bilirubin के बारे में। अगर टोटल bilirubin की जो है मात्रा हमारी बॉडी में ज़्यादा पाई जाती है, that means patient को जॉन्डिस या अनीमिया की डिजीज़ जो है हो सकती है, या हम यह भी बोल सकते हैं जॉन्डिस और अनीमिया के केस में जो है पेशेंट का bilirubin टेस्ट कराया जाता है। bilirubin जो है वो एक येलो और ऑरेंज टाइप का पिगमेंट होता है जो कि हमारी आरबीसी ब्रेकडाउन होने पर दिखता है। हमारे लिवर में जो है bilirubin बनते हैं जो कि हमारे ब्लड से अटैच होते हैं, ब्लड के उससे होते हैं, ब्लड में चेंजेस होने से होते हैं। या देखिए, जब आरबीसी ब्रेकडाउन होती है तो आरबीसी one every one twenty days की उसके बाद जो है ब्रेकडाउन हो जाती हैं, डेड हो जाती हैं। तो जब वो ब्रेक होती हैं तो उनको जो है bilirubin जो है वो क्लीन करता है ब्लड को। तो bilirubin जो है आरबीसी के ब्रेक होने पर उसको क्लीन करता है। तो कई बार क्या होता है कि आरबीसी जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही होती है, तो उसको कंडीशन में भी जो है bilirubin जो है हाई देखने को या लो हाई देखने को मिल सकता है। बट अगर मान लीजिए लिवर तो वह अपना प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, एक्सक्रीट जो कर रहा है bilirubin जो है वो प्रॉपर एक्सक्रीट नहीं कर रहा है, आरबीसी तो कम ही प्रोड्यूस हो रही है, बट लिवर जो है वो क्लीनिंग नहीं कर रहा है ब्लड की, एक्सक्रीट जो है वो प्रॉपरली नहीं कर रहा है, तो उस कंडीशन में भी जो है bilirubin आपका हाई देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं एएलटी या एसजीपीटी की। एसजीपीटी और एएलटी जो है यह डॉक्टर आपके एसजीओटी, एसजीपीटी नॉर्मली ज़्यादातर यही टेस्ट आपके कराते हैं। तो अगर लिवर सेल्स ब्रेकडाउन हो रही हैं या लिवर सेल्स डेथ हैं तो उस कंडीशन में आपका ALT, SGPT टेस्ट कराया जाता है। एएलटी की फुल फॉर्म होती है अलाइन अमीनो अमीनो ट्रांसफेरेस और एसजीपीटी की फुल फॉर्म होती है serum glutamic pyruvic trans transaminase. ALT जो है एक हमारा प्राइमरी प्रेजेंट होती हैं लीवर्स में और ये lesser extent in kidney and skeletal muscles making liver more sensitive. और यह जो है हमारे किडनी और स्केलेटल मसल्स में भी प्रेजेंट होती है, पर यह ज़्यादातर हमारे लीवर में जो है यह सेंसिटिव रूप से प्रेजेंट होती है और यह हमारी मदद करती है हेपेटाइटिस डायग्नोसिस को करने में।
मैंने पीछे बताया था वीडियो में, जैसे कि हमारी ये हेपेटाइटिस डक्ट होती हैं, तो यह हमें मदद करती है इनको डायग्नोसिस करने में। अब बात करते हैं हम ए एस टी या एस जी ओ टी की। एस जी ओ टी और ए एस टी का भी सेम होता है। ये हमारी लिवर सेल्स ब्रेकडाउन या लिवर में लिवर में डेड डेड सेल्स का पता लगाती हैं। तो ए एल टी की फुल फॉर्म होती है एस्पार्टेट अमीनो ट्रांसफरेज। S G P T की फुल फॉर्म होती है serum glutamic oxy oxaloacetic transaminase. A S T is found in all tissue, especially heart, liver and skeletal muscles, less specific for liver as compared to A L T. और यह हमारी मदद करती है डायग्नोसिस करने में chronic and accurate stage of liver. Liver में कोई भी क्रॉनिक क्रॉनिक डिजीज़ है उसको डायग्नोसिस करने में यह हमारी मदद करता है। अब बात करते हैं अल्कलाइन फॉस्फोरस की। तो अल्कलाइन फॉस्फोरस जो है यह हमारी बॉडी में नंबर ऑफ टिश्यू जो होते हैं, but use use most of often in clinical diagnosis of bone and liver disease. Alkaline phosphorus हमारी मदद करता है हमारी जो बोन से रिलेटेड या लिवर डिजीज़ से रिलेटेड डिजीज़ होती है उनको डायग्नोसिस करने पे। और ये स्लाइटली मॉडरेट इंक्रीज करता है जो है यह हेपेटा हेपेटोसल डिसऑर्डर या हेपेटाइटिस की क्रोसिस होने पर। और यह अल्कलाइन फॉस्फोरस जो है यह हमारे कॉमन बाइल डक्ट के भी अगर कोई डिजीज़ होती है तो भी अल्कलाइन फॉस्फोरस हमारा हाई देखने को मिल सकता है। अब अगर हम टोटल प्रोटीन की बात करें तो most serum protein are produce by the liver. Liver के थ्रू जो है हमारी ये प्रोड्यूस होता है और यह हमारी बॉडी में डिक्रीज सीरम एल्बुमिन का मतलब होता है डिक्रीज प्रोटीन सिंथेसिस। और अगर हमें ग्लोबिन निकालना है तो टोटल प्रोटीन माइनस एल्बुमिन कर देते हैं और एल्बुमिन और ग्लोबिन रेशियो निकालने के लिए एल्बुमिन को ग्लोबिन से डिवाइड कर देते हैं। अब अगर हम रिपोर्ट की बात करें तो आप यहाँ से देख सकते हैं सीरम बिलिरुबिन, इस पेशेंट की जो नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए वो होनी चाहिए, पेशेंट की नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए जीरो से नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए जीरो से ट्वेंटी के बीच में, बट पेशेंट की वैल्यू जो है इसके बीच में ही है ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी फाइव है। और सेकंड पैरामीटर है इसका सीरम बिलिरुबिन डायरेक्ट, डायरेक्ट जो है वो ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच में होना चाहिए, जो कि नॉर्मली है इसका ज़ीरो से थर्टी, ज़ीरो पॉइंट थर्टी है इस पेशेंट का। और सीरम बिलिरुबिन इनडायरेक्ट ज़ीरो से लेके ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव होना चाहिए, पेशेंट का नॉर्मल है ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव।
अब अगर बात करें हम इस पेशेंट की एस जी ओ टी की, तो एस जी ओ टी की नॉर्मल वैल्यू होती है हंड्रेड से फोर्टी के बीच में, इस पेशेंट के ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर। फिर एस जी पी टी की भी सेम होती है ज़ीरो से फोर्टी के बीच में, इस पेशेंट के थर्टी से सिक्स के बीच में। यानी कि देखिए इस पेशेंट की फिर है अल्कलाइन फॉस्फेरेस ज़ीरो से वन के ज़ीरो पॉइंट वन से टू हंड्रेड फोर्टी पॉइंट होनी चाहिए इंटरनेशनल, तो इस पेशेंट के दो सौ चौंतीस। और अल्कलाइन सॉरी टोटल प्रोटीन सिक्स से सिक्स पॉइंट ज़ीरो से एट पॉइंट थ्री होनी चाहिए, इस पेशेंट की six point three. Albumin three point five से फाइव पॉइंट टू के बीच में होनी चाहिए, इस पेशेंट के फोर पॉइंट ज़ीरो। ग्लोबिन की बात करें तो इस पेशेंट का सीरम ग्लोबिन की वैल्यू बिल्कुल जो एक्यूरेट मतलब इतने से इतने के बीच में होनी चाहिए, तो पेशेंट की टू पॉइंट थ्री है और वैल्यू होनी चाहिए टू पॉइंट थ्री से थ्री पॉइंट फाइव के बीच में। एल्बुमिन ग्लोबिन रेशो की बात करें तो वन पॉइंट थर्टी से टू पॉइंट वन ज़ीरो के बीच में होनी चाहिए, पेशेंट की वन पॉइंट सेवेंटी फोर है। इस पेशेंट की जो हाई वैल्यू आई है वो सिर्फ आई है वो डायरेक्ट सीरम bilirubin की। दैट मीन्स पेशेंट को लीवर में थोड़ा सा बिल्कुल इन्फेक्शन है जो कि आपका मेडिसिन वगैरह से ठीक हो सकता है।